exercise 4.2 question number 4 if x square plus y square plus z square is equal to 78 and xy plus yz plus zx is equal to 59 then find the value of x plus y plus z तेखें इसमें जो given values है कले हमों रिखेंगे first value 78 है second xy plus yz plus zx equal 59 जो हमें find out करना है उसको लिखेंगे to find और यह बाले पास आजएगा x plus y plus z equal question mark अब यहाँ पे हम लिखेंगे by the formula अब फार्मूला अब फार्मूला अपनाई करेंगे फार्मूला एक्सकेर प्लस y स्केर प्लस जी स्केर प्लस फिर आजएगा 2xy प्लस 2yz प्लस 2zx अब यहाँ से तू कॉमा ले लेगे तो bracket पे हमारे पास आजएगा x y प्लस y z प्लस z x और यह as it is हम इसको दुबारा लिखते हैं अब इस step पे हम इसमें values पूट कर सकते हैं हमें यह value find out कर रही है बाकी इन दोनों की values हमारे पास मजूद हैं यहाँ पे हम लिखेंगे putting the values और यह इस साइट पे रह जाएगा x y प्लस z whole scale is equal to 78 plus 2 और 59 78 प्लस 2 से multiply कर दे तो 9018 और इस तरह भी हमारे पास to 510 और इस पे प्लस 118 बन गया अब देखें इन दोनों को हम add करेंगे 78 को और 118 को तो यह बन जाएगा 196 अब यह वैल्यू आई है x प्लस y प्लस z whole square की जो value हमें find करना है वो है एक्स प्लस y प्लस z यदि इस में square हमें नहीं जाएगे तो square कैसे खत्म कोगा दोनों साइट्स पे हम क्या कहेंगे अंडरूट लें कि अंडरूट लेने से यहां से square हत्म हो जाएगा और यहां पर आजाएगा प्लस माइनस 14 आप देखें जब हम यहां पर value लिखेंगे तो साथ प्लस माइनस भी लगाएंगे क्योंकि यह दोनों plus में number हो यह minus में number हो दोनों की सुरत में जो square है 196 आता है इसलिए पिर इसकी values जो है यह दोनों ही हो सकती है इस तरह से हमारे पास जो final answer आया X plus Y plus Z is equal to plus minus 14 इस तरह से हमारे प्लस में number 4, complete होगा Don't forget to hit like and subscribe and also share our videos with your friends